अगर आप stock market में नए हैं तो ये दो शब्द आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते होंगे, Sensex और nifty. ये होते क्या है, ये नाम रखे क्यों गए हैं? बड़ा इंटरेस्टिंग से नाम नहीं लगते आपको, बट इनका सिग्निफिकेंस क्या है, इनका यूज क्या है, इनका मतलब क्या है। कुछ लोग क्या करते हैं, Sensex और nifty के बारे में सुनते हैं, उसके बाद अपना डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं, और डीमैट अकाउंट खुलवाने के बाद मुझे बोलते हैं सर मैं Sensex नहीं खरीद पा रहा हूँ, Sensex कैसे खरीदते हैं, मैं nifty नहीं खरीद पा रहा हूँ, nifty कैसे खरीदते हैं। अगर आप नए हैं तो ये सारे चैलेंजेस आपके सामने आएंगे, क्योंकि आप लोगों के सवाल आते हैं, उन्हीं से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है कि किन टॉपिक्स के ऊपर आपको नॉलेज चाहिए और उन टॉपिक्स के ऊपर हम आपके लिए वीडियोस लाएं। अब जरा ध्यान से समझिएगा, आपको सबको समझ आ जाएगा आप क्यों नहीं खरीद पाते हैं Sensex को। I will tell you. So अब stock market के बारे में आप सब जानते हैं कि stock market वो मार्केट है जहां पे हम शेयर्स खरीदते हैं, कंपनीज के स्टॉक्स खरीदते हैं। अब ये हमें समझ आ चुकी है बात, बट अब होता क्या है कि stock market में दो एक्सचेंजेस हैं, एक है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, एक है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। मेरा एक बड़ा छोटा सा सवाल है, जरा बताना आप लोग, आपको क्या लगता है कि कितनी कंपनीज, अब stock market में आपको पता है बहुत सारी कंपनी, हजारों कंपनीज हैं, एनएसई के ऊपर, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर ज्यादा कंपनीज लिस्टेड होंगी या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर ज्यादा कंपनी लिस्टेड होंगी? आपको लगेगा सर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज मतलब पूरा इंडिया, तो नेशनल इसमें ज्यादा होंगी, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज तो हमसे बॉम्बे की बात कर रहे हैं तो इसमें कम होंगी। कंफ्यूजन है लोगों की, बट ऐसा नहीं है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे अप्रॉक्सीमेटली 5000 कंपनीज लिस्टेड है और यहाँ पे एनएसई पे तकरीबन 1600 कंपनीज लिस्टेड है। तो यहाँ पे 1600 कंपनीज लिस्टेड है, वहाँ पे 5000 कंपनीज लिस्टेड है। अब लोग कहेंगे अलग-अलग कंपनीज होंगी, मतलब एनएसई पे जो कंपनीज लिस्टेड हैं वो बीएसई पे लिस्टेड ही नहीं है, बट ऐसा नहीं है। जो शेयर मान लेते हैं आईटीसी का शेयर आपको खरीदना है, वो एनएसई पर भी मिलेगा और वो बीएसई पे भी मिलेगा। इंडिया के स्टॉक एक्सचेंज थोड़े से अलग है, बाहर से थोड़े से अलग है, तो यहाँ पे दोनों पे ही लिस्टेड है। एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपको। अब इसी तरीके से रिलायंस आपको एनएसई पे भी मिलेगा, बीएसई पे भी मिलेगा, आपको टाटा स्टील एनएसई पे भी मिलेगा, बीएसई पे भी मिलेगा। तो जो भी आप पॉपुलर स्टॉक्स की बात करते हो दोनों पे मिल जाते हैं, बट फिर भी बीएसई पे ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड है। अब ये भी हमें समझ आ गया। इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर ये stock market एक मार्केट है तो इन मार्केट के अंदर दुकानें, जैसे कहते हैं होलसेल दुकानें या सुपर स्टोर, सुपर मार्केट, ये दोनों अपने आप में सुपर मार्केट्स हो गई। चलो जी, सुपर मार्केट्स हो गई, इन पे स्टॉक्स मिलते हैं। अब आपको ये नहीं समझ आता, चलो सर ये तो समझ आ गया, बट फिर भी ये नहीं समझ आया nifty और Sensex क्या है। अब मान लेते हैं आज पूरे मार्केट के अंदर, अब आप वेजिटेबल मार्केट जाते हो, सब्जियों के रेट ज़्यादा है या कम है, कैसे पता लगेगा आपको? आपको एक एक सब्जी का रेट पता करना पड़ेगा कि आलू का क्या रेट चल रहा है, प्याज का क्या रेट चल रहा है, गोभी का क्या रेट चल रहा है। अब अलग अलग अगर आप पता करोगे तो इसमें बहुत टाइम लगेगा। अगर पाँच हज़ार तरीके की सब्जियां हैं आपके पास तो बहुत टाइम लगने वाला है। तो अब इसके लिए आपका काम आसान करने के लिए बनाए गए इंडेक्स। क्या बनाए गए? इंडेक्स। कि भैया एक सिर्फ इंडेक्स को देख लो और इससे आपको पता लग जाएगा मार्केट, जो पूरी मार्केट है उसमें जो स्टॉक्स हैं उनके प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं नीचे जा रहे हैं। You will get to know, काम आसान हो जाएगा। तो ये काम आसान करने के लिए आपके लिए Sensex और nifty बनाए गए। अब Sensex दो शब्दों से मिलकर बना है, सेंसिटिविटी एंड इंडेक्स। तो आपकी सेंसिटिविटी और इंडेक्स को दर्शाता है Sensex, मार्केट की सेंसिटिविटी को दर्शाता है Sensex. और nifty किन दो शब्दों से मिलकर बता है? मैं आपको बताता हूं कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है। nifty बना है नेशनल प्लस प्लस सोचो जल्दी से 50। अब 50 क्यों? क्योंकि nifty के अंदर, nifty 50 का आपने नाम सुना होगा, तो nifty के अंदर इंडिया की टॉप 50 कंपनीज आती है। बट ऐसा है nifty 50 के अंदर टॉप 50 आती है, nifty 100 भी होता है, nifty 200 भी होता है। तो nifty 200 हो गया, तो ऐसा नहीं है 50 आएंगी, यहाँ पे 200 कंपनीज आ जाती हैं। जो nifty 50 के बाद जो टॉप 200 कंपनीज हैं वो यहाँ पर आ जाती है nifty 200 में। अब आपको ये भी समझ आ गया। बट अब Sensex में कितनी कंपनीज हैं? Sensex बना है जो इंडेक्स ये देखता है, इसमें 30 कंपनीज है। अब आप कहोगे सिर्फ सिर्फ 30, ओनली 30। यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं बीएसई के ऊपर 5000 कंपनीज की, तो अब इस 5000 में से सिर्फ 30 कंपनियां पूरी मार्केट को कैसे दर्शा सकती हैं कि मार्केट ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है। और एनएसई पे जो 1600 कंपनीज लिस्टेड हैं, इनमें से 50 कंपनी से nifty बनाया, 50 कंपनियां कैसे बता सकती हैं कि पूरी मार्केट की मूवमेंट क्या है? लेट मी टेल यू, जब आप nifty को देखते हो या आप Sensex को देखते हो, तो मैं बता दूं सिर्फ nifty 50 के अंदर इंडिया की टॉप 50 कंपनीज की वेटेज पूरी stock market का 50% है। ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे nifty को, जो कि कमाल की बात है, आज ही 16,000 के रेट को क्रॉस किया है, तो आप देख सकते हो आज बहुत ज़बरदस्त मूवमेंट थी मार्केट के अंदर एंड आज एक अच्छा खासा बुल रन भी था। But I am telling you, यहाँ पे जो एक कंपनीज है, ये इंडेक्स है, अब ये इंडेक्स है, इसका मतलब है कि अगर इसका रेट ऊपर जा रहा है तो इससे पता लग रहा है कि ShareMarket में जो मूवमेंट है वो ऊपर की तरफ रही है, बुलिश मूवमेंट रही है। और अगर ये गिरता है तो इसका मतलब है कि ओवरऑल मार्केट नीचे गई है। और ये कैसे पता लग रहा है, वो 50 कंपनीज की ही वेटेज 50% के अप्रॉक्सीमेटली होती है। सिमिलरली अगर आप Sensex को देखते हैं, Sensex ऑलमोस्ट आप देख रहे हो 53,800, 800 क्रॉस्ड, तो ये बढ़ता जा रहा है। Over the period of time देखोगे तो ये 1979 में 100 रुपए से शुरू हुआ था, इसमें 79 दिखाता भी नहीं है, बेस ईयर इसका 1979 था तो आपको 1986 दिखेगा 561, बट जो इसका बेस ईयर था 100 रुपए से शुरू हुआ था, जो अप्रॉक्सीमेटली 54,000 के रेट के आसपास है आज। एंड यहाँ पे आप nifty भी देख सकते हो, 16,000 इसने क्रॉस किया, जो इसका ऑल टाइम हाई रह चुका है। नाउ यहाँ पे आपको ये चीज समझ आ गई तो ये nifty 50 है, बट जैसे मैंने बात करी थी nifty इंडेक्स ही अगर है तो हम सेक्टर वाइज भी इंडेक्स बना सकते हैं क्या? The answer is yes. यहाँ पे आप देखिए एफएमसीजी जो कंपनीज है इंडिया की, अब यहाँ पे nifty एफएमसीजी इसका रेट अलग है। इसका रेट अलग क्यों है? क्योंकि ये उन कंपनीज का कॉम्बिनेशन है जो इंडिया की टॉप एफएमसीजी कंपनीज हैं। सिमिलरली इंडेक्स ऑटो सेक्टर का भी होता है, nifty ऑटो इसका रेट अलग दिख रहा है। सिमिलरली आपको nifty आईटी भी दिखेगा जो आईटी कंपनीज का इंडेक्स है। अब अगर आप देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस ऊपर गई है तो वो भी आप देख सकते हैं ऑनलाइन। तो nifty आईटी ने बहुत अच्छी रिटर्न्स दी अपने इन्वेस्टर्स को। अब आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था जो स्टार्टिंग में रह गया था कि लोग Sensex डायरेक्टली क्यों नहीं खरीद सकते, क्योंकि ये इंडेक्स है, आप इसे डायरेक्टली नहीं खरीद सकते, ये सिर्फ सेंसिटिविटी बता रहा है। और आप nifty को भी नहीं खरीद सकते, बट nifty के अंदर जो कंपनीज है, जैसे nifty 50 के अंदर 50 कंपनीज है, इनमें आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप नेट पे सर्च कर सकते हैं कि इनमें से कौन सी कंपनीज हैं। देखो हर 6 महीने में कंपनीज चेंज हो जाती हैं, जो कंपनीज अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, जो टॉप कंपनीज होंगी वही nifty 50 में रहेंगी। तो दो तरीके हैं, आप खुद भी उन कंपनीज को सिलेक्ट करके उनके स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हो जो कि nifty के हिसाब से चल रहे हैं। जो, जो nifty बेस्ड म्यूचुअल फंड्स हैं आप उनमें भी इन्वेस्ट कर सकते हो, तो आपका पैसा एक तरीके से nifty में लग जाएगा। अब ये दो तरीके हैं आप जो nifty के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड यही रीजन है कि आप, क्योंकि ये इंडेक्स है, ये कोई स्टॉक्स नहीं, इनके प्राइस जरूर होता है, बट ये अपने आप में एक शेयर नहीं है। इन्हें खरीदने के लिए आपको म्यूचुअल फंड का सहारा लेना पड़ेगा या खुद वो कंपनीज आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी जो Sensex और nifty में आती हैं, एंड देन आपको उन कंपनीज के स्टॉक्स खरीदने पड़ेंगे। सो आई होप आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे आज की इस वीडियो से। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर जरूर कीजिए, जिससे और भी लोग जो अभी stock market में नए हैं उनके भी डाउट्स खत्म हो जाएं। फाइनली अगर आपको stock market में इन्वेस्टिंग शुरू करनी है, आपको ट्रेडिंग करनी है, उसके लिए आपको डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट चाहिए होता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लिंक जरूर चेक कीजिएगा। अगर आपके पास अपना डीमेट अकाउंट नहीं है तो तुरंत अपना डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए।
And I will see you in the next video. YouTube पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं आप हमें फॉलो कीजिए। Will see you in the next video. Till the time you go self made.